हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि कब हमें ऑप्शंस BUYING करना चाहिए और कब हमें OPTION SELLING करना चाहिए, यानी कब हमें ऑप्शंस BUYING से ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा और किस कंडीशन में हमें OPTION SELLING करने पे ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। ये चीज़ हम इस वीडियो में डिटेल से स्टडी करने जा रहे हैं। अब अगर हम OPTION SELLING करते हैं वहाँ पे हमें ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होती है, ज़्यादा फंडिंग की ज़रूरत होती है। अब बहुत सारे लोगों के पास उतना पैसा नहीं होता है, तो जहाँ पे आप देख रहे हैं कि OPTION SELLING पे हमें ज़्यादा प्रॉफिट मिल रहा और OPTIONS BUYING करने पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा, तो वैसे कंडीशन में अगर आप OPTION SELLING नहीं कर सकते हैं तो एक काम तो कर सकते हैं कि आप OPTIONS BUYING अवॉइड कर सकते हैं, यानी आप नहीं ट्रेड करते हुए भी अपने ट्रेड के एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर रहे हैं। तो ये भी एक तरीका होता है जहां पे हम अपने लॉसेस को अवॉइड कर रहे हैं और अपने प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी को हम काफ़ी हद तक इंक्रीज कर रहे हैं। तो इस वीडियो में हम इन्हीं सारे पॉइंट के ऊपर बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये आपका निफ्टी 50 का चार्ट है, 5 मिनट टाइम फ्रेम वाला चार्ट है, जिसके बेसिस पे हम आसानी से intraday trading कर सकते हैं, चाहे आप फ्यूचर्स में करो या फिर ऑप्शंस में करो intraday trading. यहाँ पे हम जनरली ऑप्शंस ट्रेडिंग पे ऊपर फोकस कर रहे हैं क्योंकि यहाँ पे हम OPTIONS BUYING और OPTION SELLING के बीच में क्या डिफरेंसेस हैं इसके ऊपर बात करने जा रहे हैं। तो यहाँ पे हम ट्रेड कैसे इनिशिएट करेंगे, देखिए प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है और उससे पहले एक और चीज़ बता देना चाहता हूँ कि अगर आप ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं तो एक और चीज़ जो मैक्सिमम लोग इग्नोर कर देते हैं वो चीज़ आपको देखने की ज़रूरत होती है, वो होता है आपका विक्स यानी वॉलेटिलिटी इंडेक्स। अब इसका हमें कैसे हेल्प करेगा और इसका इंपॉर्टेंस क्या वो भी हम इस वीडियो में सीखेंगे। जनरली जो ऑप्शंस ट्रेडर होते हैं वो इसको देखना बंद कर देते हैं, नहीं देखते हैं, लेकिन इसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिए जो प्राइस आपका यहाँ पे गैप अप ओपन हुआ है और पहला कैंडल ने अपना ये हाई बना दिया है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे देखेंगे एक दो कैंडल अगर इस हाईएस्ट पॉइंट को ब्रेक नहीं करता तो इसको हम एसएल लेंगे और जहाँ पे भी प्राइस हमें दिखेगा उस पॉइंट पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और ये जो सेल करेंगे हम कहाँ पे करेंगे, ये सेल करेंगे हम फ्यूचर्स में। तो यहाँ पे हम इस लेवल के आसपास सेल साइड की तरफ एंट्री लेंगे। इस लेवल्स की अगर हम बात कर ले तो ये लेवल आपका 17,380 के आसपास यहाँ पे हम फ्यूचर्स में सेल करेंगे। और इसके बाद यहाँ पे हम ऑप्शंस में क्या ट्रेड करेंगे, ऑप्शंस में हमें जो स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करना होगा वो करना होगा 17,400 के पुट ऑप्शंस को बाई करना प्रेफर करेंगे अगर आप OPTIONS BUYING कर रहे हैं तो।
नहीं तो अगर आप OPTION SELLING करते हैं तो एट द सेम टाइम हम 17,400 के कॉल ऑप्शंस को ही सेल करना प्रेफर करेंगे अगर आप OPTION SELLING करते हैं तो। तो यहाँ पे हम दोनों कंडीशन में सेम स्ट्राइक प्राइस का सिलेक्शन करेंगे। आप थोड़ा बहुत ऊपर नीचे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम सेम स्ट्राइक प्राइस ले रहे हैं ताकि हमें ये कॉन्सेप्ट समझने में बहुत ज़्यादा आसानी हो। तो ये चीज़ हमें ऑप्शंस में ट्रेड लेना है। अब उसके बाद सबसे पहले यहाँ पे हम देख लेते हैं कि हमें फ्यूचर्स में कितना प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे हमने जो सेल किया है वो 17,380 के लेवल पे सेल किया। पहला टारगेट प्राइस अगर हम साइकोलॉजिकल लेवल है तो 17,350 होगा और इसके नीचे हम अपना ट्रेलिंग एसएल के जरिए कंटिन्यू करते चलेंगे। तो देख सकते हैं प्राइस आपका 17,320 के लेवल तक आया, यानी ऑल द वे 60 पॉइंट का मूव दिखाया। 60 पॉइंट छोड़ दीजिए, 50 पॉइंट का प्रॉफिट हम आसानी से फ्यूचर्स में बना सकते हैं। तो इसके बेसिस पे अगर हम ऑप्शंस में slightly in the money options buy करते हैं तो एनी हाउ मुझे कितना मिलना चाहिए, लगभग 30 पॉइंट का प्रॉफिट मुझे ऑप्शंस में भी मिलना चाहिए अगर हम OPTIONS BUYING करते हैं तो। अगर फ्यूचर्स में इतना मिलता है तो उसकी हाफ या फिर 60% हम प्रॉफिट उम्मीद कर सकते हैं ऑप्शंस में मिलता हुआ दिखेगा उतना पॉइंट। और OPTION SELLING भी कर रहे हैं तो भी हम सेम पॉइंट का प्रॉफिट की उम्मीद कर सकते हैं, यानी ऑप्शंस में हमें एनी हाउ 30 पॉइंट के आसपास प्रॉफिट मिलना चाहिए, चाहे हम OPTIONS BUYING करें या फिर सेलिंग करें। तो चलिए अब हम देखते हैं कि OPTION SELLING में हमें कितना प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। लेकिन उससे पहले मैंने एक और कॉन्सेप्ट आपको बताया था, वो क्या था, विक्स। अब दोनों के बीच में रिलेशन हम देख लेते हैं, विक्स और प्राइस के बीच में क्या रिलेशन है। इन जनरल जो रिलेशन होता है दोनों एक दूसरे के अपोजिट रहता है। अगर आपको विक्स ऊपर जाता हुआ दिखता है तो प्राइस आपको नीचे आता हुआ दिखेगा, और अगर आपका विक्स नीचे जा रहा है तो प्राइस आपका ऊपर आता हुआ दिखता है। ऐसा लगभग आपका 90% टाइम्स ऐसा होता है। लेकिन 10% टाइम्स क्या होता है कि दोनों आपका साथ भी जाता हुआ दिखता है। अगर ये ऊपर जा रहा है तो ये भी आपका ऊपर जाएगा, ये नीचे आ रहा है तो ये भी नीचे आता हुआ दिख सकता है। तो दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली रिलेटेड है, ऐसा हमें जनरली देखने को मिलता है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जब फ्यूचर का प्राइस आपका गैप अप ओपन हुआ है तो उस टाइम पे विक्स का क्या हाल है। अगर हम यहाँ पे इंडिया विक्स की बात करें तो ये आपको कहीं पे भी अवेलेबल हो जाएगा। ये भी आपका ऊपर जा रहा, मतलब यहाँ पे क्या प्राइस और विक्स दोनों आपका ऊपर साइड की तरफ ही जा रहा है, और हमें इसी लेवल के आसपास ट्रेड लेना है। जब तक हम ट्रेड ले रहे हैं तब तक क्या हो रहा है, आपका प्राइस और विक्स दोनों एक साथ ही चल रहा है। तो आगे हो सकता है कि दोनों एक दूसरे के अपोजिट चले, लेकिन हो भी सकता है कि दोनों एक दूसरे के साथ भी चले। तो अगर प्राइस और विक्स दोनों एक दूसरे के साथ जा रहा है आगे भी, तो यहाँ पे हमें क्या करना है, तो यहाँ पे हमें सबसे पहला हिंट रहता है कि यहाँ पे हमें OPTIONS BUYING अवॉइड करना है, क्योंकि यहाँ पे आप OPTIONS BUYING में कुछ भी कर लो, कॉल ऑप्शंस बाई कर लो, पुट ऑप्शंस बाई कर लो, या फिर दोनों एक साथ भी बाई कर लो, फिर भी आपको नुकसान होता हुआ दिखेगा। कैसे नुकसान होता हुआ दिखेगा वो मैं आपको बताता हूँ। हमने यहाँ पे क्या किया, 17,400 के पुट ऑप्शंस को बाई किया। हम OPTIONS BUYING की बात करें, OPTION SELLING की बाद में बात करेंगे। अगर आपका दोनों ऊपर गया तो क्या होगा, हमने एसएल लगाया था जस्ट, हमारा क्या होगा, हमारा एसएल हिट होगा।
हमने पुट ऑप्शंस बाई किया, नीचे आएगा तभी प्रॉफिट होगा, ऊपर जाएगा तो एसएल हिट होगा, मतलब हमें नुकसान। अगर आपका दोनों नीचे आया तो प्राइस तो नीचे आ रहा, वो हमारे लिए बेनिफिट है, लेकिन at the same time VIX भी नीचे आ रहा। अगर वॉलेटिलिटी कम हुआ तो क्या होगा, जो हमारा टाइम वैल्यू है ऑप्शंस में, ऑप्शंस BUYING में क्या होता है, दो होता है, एक आपका इंट्रिंसिक वैल्यू होता है, दूसरा आपका टाइम वैल्यू होता है। अगर वॉलेटिलिटी कम हुआ तो टाइम वैल्यू तेजी से डिक्रीज करता है, तो यहाँ पे जो आपका टाइम वैल्यू होता है वो काफ़ी तेजी से डिक्रीज करेगा और as a result options buying में आपको ज़्यादा प्रॉफिट मिलता हुआ नहीं दिखेगा। इसलिए जब भी ये दोनों साथ मूव करता, बहुत कम टाइम ऐसा देखने को मिलेगा, लेकिन जब भी साथ मूव करता है आपको OPTION BUYING अवॉइड करना है। तो पहला कंडीशन क्या है, इसको आपको हो सकता है तो नोट कर लीजिए क्योंकि ये चीज़ आगे भी काम आने वाला है। पहला कंडीशन है कि अगर आपका विक्स और प्राइस दोनों एक दूसरे के साथ मूव कर रहा है, चाहे ऊपर हो या नीचे, ये किसी भी कंडीशन में हो सकता है, मार्केट गैप अप हो, गैप डाउन हो या फिर रेंज बाउंड हो, दोनों एक साथ मूव कर रहा है, तो आपको एक काम गलती से भी नहीं करना, वो काम है आपका ऑप्शंस बाई करने का। पहला कंडीशन उम्मीद करते हैं ये समझ में आ गया होगा। अब दूसरा कंडीशन हम समझते हैं, उसके लिए हम आते हैं जो हम पुट ऑप्शंस बाई किए थे वो 17,400 पे। उससे पहले एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, फ्यूचर में हम बात कर लेते हैं। फ्यूचर में देखिए ये आपका हाईएस्ट पॉइंट बना था और ये हमारा एसएल था, और एसएल को इसने हिट नहीं किया है, एसएल से नीचे ही ट्रेड करता हुआ दिखा है। वहीं अगर हम यहाँ पे आते हैं, पुट ऑप्शन है 17,400 का। अब यहाँ पे देखिए ये हमारा लोएस्ट पॉइंट बना है, इसको हम एसएल रखेंगे और इसके आसपास हम क्या करेंगे, हम इसको बाई करना प्रेफर करेंगे। तो यहाँ पे जो हम बाई कर रहे हैं वो लगभग हम 180 के आसपास हम करें, 185 है, यहाँ पे हम 180 के आसपास ले लेते हैं। अब यहाँ से ऑल द वे प्राइस आपका 200 के आसपास गया है, 210 या फिर 200 तक गया है। तो यहाँ पे हमें इनिशियल में 20 टू 30 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। लेकिन यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहाँ पे हम एनी how थोड़ा और टारगेट प्राइस की उम्मीद करते हुए दिख सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत कम लोग प्रॉफिट बुक किए होंगे। जिन लोगों को प्रॉफिट बुक किया होगा उन लोगों को जितना प्रॉफिट की उम्मीद था उससे थोड़ा सा कम लेकिन प्रॉफिट मिलता हुआ दिखा है। तो यहाँ पे हम आ गए 17,400 के पुट ऑप्शंस पे। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हमारा लोएस्ट पॉइंट है, पहला कैंडल ही बना है, ये हमारा एसएल बन जाएगा, यानी इसके करीब आएगा तो हम अपना एसएल हिट करवा लेंगे, हम अपना पोजीशन से निकल जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा हम इंतजार किए, इसके करीब नहीं आया तो हम इस लेवल के आसपास क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ एंट्री करेंगे, यानी यहाँ पे हम बाई करेंगे और यहाँ पे जो हम बाई कर रहे हैं लगभग हम 190 के आसपास यहाँ पे हम बाई करेंगे। और यहाँ से ऑल द वे प्राइस आपका 210 के आसपास गया है, यानी अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट बुक करते हैं तो मुझे 20 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा, लेकिन यहाँ पे बहुत कम लोग प्रॉफिट बुक करेंगे। और उसके बाद जिन भी लोगों ने आगे होल्ड किया है, देखिए इस लेवल तक जिन भी लोगों ने होल्ड किया यहाँ पे आया और हमारा एसएल हिट हो गया है।
अगर हम लेवल्स की बात कर ले तो देख सकते हैं इसका जो लोएस्ट पॉइंट बनता हुआ दिखा है वो है हमारा 160.60 और इस कैंडल के अगर हम लोएस्ट पॉइंट की बात करें तो 159.65, यानी हमारा एसएल क्लियर कट हिट हो गया। यानी जहां पे फ्यूचर्स में हमें प्रॉफिट मिल रहा था कितना 60 पॉइंट का, यहाँ पे हम एटलीस्ट 30 से 40 पॉइंट के प्रॉफिट की उम्मीद करें तो ऑप्शंस में यहाँ पे बहुत कम लोग प्रॉफिट बुक करते हैं, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करने का कोई मतलब ही नहीं है और आपको टाइम भी नहीं दिया प्रॉफिट बुक करने का। और उस जगह पे हमें ऑप्शंस बाइंग में नुकसान हो रहा है। क्यों नुकसान हो रहा है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि यहाँ पे आपका टाइम वैल्यू डिक्रीज होता हुआ दिख रहा है। टाइम वैल्यू तेजी से डिक्रीज हो रहा है जिसके कारण से प्रीमियम आपका और तेजी से डिक्रीज हो रहा है और एज ए रिजल्ट मुझे यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ रहा है। वहीं अगर हम यहाँ पे OPTION SELLING करते हैं, सेम चीज 17,400 के कॉल ऑप्शंस को सेल करते हैं, यहाँ पे भी गैप ओपन हुआ है, ये हाईएस्ट पॉइंट है, हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। अब यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, इस लेवल के आसपास हम OPTION SELLING करेंगे जो कि आपका 170 के आसपास, तो 170 के आसपास यहाँ पे हम OPTION SELLING करेंगे। एसएल भी यहाँ पे हमारा काफ़ी छोटा सा बना है। और उसके बाद ऑल द वे प्राइस की अगर हम बात करें तो ये आपका 120 के करीब आया, यानी यहाँ पे भी हमें 50 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा। 50 पॉइंट नहीं तो 40 पॉइंट का प्रॉफिट आप एनी हाउ बना सकते हैं। तो हमें फ्यूचर्स में 60 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा है, जबकि OPTION SELLING कर रहे हैं तो 40 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिलता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पे हमारा एसएल के करीब भी प्राइस नहीं आया, जबकि जब हम ऑप्शंस BUYING कर रहे थे वहाँ पे अगर हम इनिशियल में प्रॉफिट बुक नहीं करते तो हमारा वहाँ पे एसएल हिट हो रहा था। तो देख सकते हैं यही डिफरेंस होता है कि हमें सिचुएशन को देखते हुए डिसाइड करना कि कब हमें OPTION SELLING करना, कब हमें OPTION SELLING नहीं करना है। तो अब मैं आपको बताता हूं कि जब भी आपका विक्स और प्राइस दोनों एक दूसरे के साथ मूव करे तो यहाँ पे आपको सेलिंग करना प्रेफर करना, OPTION SELLING करना प्रेफर करना है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ लेना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको एक और चीज देखना, दूसरा पॉइंट क्या है हमारा कि मार्केट अगर आपका गैप अप या फिर गैप डाउन हो, दोनों कंडीशंस में आपको समझने की जरूरत है। उसके बाद प्राइस अगर आपका एक रेंज पकड़ ले जिसके अच्छे खासे चांसेस रहते हैं, क्यों चांसेस रहते हैं? क्योंकि इस बीच में कोई बायर्स एंट्री करते नहीं है और जो सामान अभी आपको 100 रुपये में मिल रहा है इवनिंग में और सुबह में अगर आप जाते हो वही सामान 120 या फिर 140 में मिलता है, तो आप क्या करोगे, उसको बाई करोगे? नहीं बाई करोगे, क्योंकि आपने उसको लोअर प्राइस पे देख रखा है। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, थोड़ा सा आप इंतजार करना चाहोगे, हो सकता है शाम तक वापस से प्राइस 100 पे आ जाए। तो लोग वही वेट करना ज़्यादा प्रेफर करते हैं। एज ए रिजल्ट मार्केट में उतना ज़्यादा वॉलेटिलिटी नहीं आ पाता, उतना ज़्यादा प्राइस मूवमेंट नहीं करता है। ऐसे कंडीशंस में भी अगर हम ऑप्शंस BUYING करते हैं तो यहाँ पे हमें अल्टीमेटली नुकसान ही उठाना पड़ता है। किस रीजन कारण? टाइम डिके के कारण। तो एज ए रिजल्ट ऐसे सिचुएशन में भी हम ऑप्शंस BUYING अवॉइड करते हैं, OPTION SELLING करना प्रेफर करते हैं। नहीं, दूसरा पॉइंट क्या है कि जब भी मार्केट आपका रेंज बाउंड मूव दिखाए चाहे गैप अप हो या गैप डाउन हो या फिर ऐसे ही दिखा रहा, तो इस कंडीशंस में भी हम क्या करेंगे, जो हम ऑप्शंस बाइंग करते हैं ऑप्शंस बाइंग को हम अवॉइड करेंगे और यहाँ पे हम option selling करना वो ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो दो कंडीशन है, अगर आपका विक्स और प्राइस साथ मूव करे या फिर प्राइस आपका एक रेंज में मूव करता हुआ दिखे, तो इस कंडीशन में हमें ऑप्शंस बाइंग नहीं OPTION SELLING करना ज़्यादा प्रेफर करना। तो उम्मीद करते हैं ये सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, आपको क्लैरिटी के साथ समझ में आ गया होगा। और यहाँ पे हमने डिफरेंट एग्जाम्पल के जरिए आपको समझाया। और एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप ऑप्शंस में ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो विक्स देखने की आदत डाल लीजिए, क्योंकि विक्स हमें काफ़ी हद तक मार्केट के डायरेक्शन को और ज़्यादा एक्यूरेटली प्रिडिक्ट करने में हेल्प करता है और वो हमें ऑप्शंस ट्रेड को प्रॉफिटेबल भी बना सकता है, चाहे वो ऑप्शंस बाई करे या फिर सेल करे, विक्स हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप ऑप्शंस के बारे में और डिटेल से स्टडी करना चाहते हैं तो हमने ऑप्शन से रिलेटेड कोर्स भी बनाया जहाँ पे हमने बेसिक से लेके काफ़ी एडवांस लेवल तक आपको ऑप्शंस के बारे में बताया। अगर आप उस कोर्स को लिए इनरोल करते हैं तो उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये सारा कोर्स देखने के बाद आप ऑप्शंस ट्रेडिंग में खुद से इंडिपेंडेंट डिसीजन ले सकते हैं, खुद से आप अपना ट्रेडिंग डिसीजन ले सकते हैं, किसी और की हेल्प की जरूरत नहीं पड़ेगी। और आप ऑप्शंस ट्रेडिंग में आप छोटा-मोटा कैरियर भी बना सकते हैं, अपना सेकेंड सोर्स ऑफ इनकम भी जनरेट कर सकते हैं। इस तरीके से हमने आपको बताया। तो आप एक बार हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके कोर्स को जरूर देखिए, पसंद आता है तो आप इनरोल कर सकते हैं। कुछ भी क्वारी हो तो आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मोबाइल नंबर पर, जो कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इस तरह के वीडियो हम आगे भी आपके लिए रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।